जय हिंद, welcome to Vijaypath education Palampur. आज हिमाचल पुलिस का जो एग्ज़ाम है वो कंडक्ट करवाया गया था, तो आज इसका मैथ का पोर्शन आज हम सॉल्व करने वाले हैं। सीरीज़ आपकी ए रहेगी, वहाँ से आप इसको चेक कर सकते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन है 65 क्वेश्चन, काफ़ी अच्छे लेवल के क्वेश्चन जो है वो मैथ का भी सेक्शन पूछा गया था आप सभी के लिए। पहला क्वेश्चन है 65 नंबर पे है, एक विद्यार्थी 2.5 किलोमीटर की गति से स्कूल जाता है और 6 मिनट की देरी से पहुंचता है। तो अगर वो 3 किलोमीटर की गति से जाता है तो वो 10 मिनट पहले पहुंच जाता है। पहले और देरी का क्वेश्चन था तो आपको टोटल दूरी जो है वो यहाँ पर बतानी थी। तो इस टाइप के क्वेश्चन में आपको सॉल्व करने के लिए डायरेक्ट एक फॉर्मूला लगाना होता है और वो आपका फॉर्मूला रहता है डायरेक्ट दूरी को कैलकुलेट करने का। चालों का मल्टीपल होता है यहाँ पे, स्पीड इंटू स्पीड यहाँ पे रहेगा चालों का मल्टीपल, और नीचे जो है वो आपके पास रहता है उन दोनों का डिफरेंस, और मल्टीप्लाई आपको करना पड़ता है टोटल टाइम के साथ, टोटल टाइम के साथ। तो स्पीड इंटू स्पीड करेंगे, 2.5 का मतलब होता है 2 and 5, 2.5 2.5, इसको मैं लिख सकता हूँ, इंटू करेंगे 3 के साथ, दूसरी स्पीड 3 थी, और नीचे जो डिफरेंस है वो आपका रहेगा कितने का, 0.5 का। और टोटल टाइम है वो है आपके पास यहाँ पे 6 मिनट और 10 मिनट, तो वो आ जाएंगे 16 मिनट। बट ये मिनट में है, बट आपकी स्पीड किलोमीटर पर आवर में है, इसलिए जब आप इसको चेंज करेंगे तो यहाँ पे आ जाएगा डिवाइड बाय 60। जब आप इसको सॉल्व करेंगे 25 को 3 के साथ तो ये आपके पास 75, 0.5 आपके पास नीचे है, और इंटू 16/60, ये आपके पास बन जाएगा 0.5 से बन जाएगा 15 बार कटेगा, 15 पंजे 75 होते हैं, 15 से 60 कटेगा आपके पास 4 बार, और 4 से 16 कटेगा 4 बार। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर जो था वो था आपके पास 4 किलोमीटर। 4 किलोमीटर इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही आंसर यहाँ पे रहेगा। उसके बाद अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। सिंप्लीफिकेशन का ये क्वेश्चन आपके लिए पूछा गया था यहाँ पर, जिसमें आपको x की वैल्यू जो है वो आपको कैलकुलेट करनी थी। तो जब आप इस क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे तो सबसे पहले आपके पास 28.5 को आपको 34 से गुणा करना है। उसके बाद डिवाइड का सिंबल भी है आगे, तो यहाँ पे आपको बोर्ड मास लगा के इस क्वेश्चन को जो है वो आपको सॉल्व करना है। तो इसका जो बेसिकली राइट आंसर रहेगा वो है आपका ऑप्शन नंबर डी 37, इसका राइट आंसर यहाँ पर रहेगा। जब आप इसको मल्टीप्लाई करेंगे 28.5 को जब आप 34 से मल्टीप्लाई करेंगे तो आपके पास यहाँ पे निकल के आएगा 969, और उसके बाद प्लस था, जब आपने 8 को 2320 से डिवाइड किया तो आपके पास निकल के आएगा 290 और दूसरी तरफ 36 का स्क्वायर है तो 36 का स्क्वायर हो रहा है 1296, इस तरफ आ जाएगा तो माइनस में आ जाएगा 1296 और उस तरफ आपके पास बचेगा माइनस के एक्स। जब आप इस पूरी वैल्यू को सॉल्व करेंगे तो आपके पास बनेगा माइनस के 37 is equal to minus के एक्स, माइनस से माइनस कैंसिल आउट हो जाएगा, ऑप्शन डी आपका इसका राइट आंसर रहेगा 37। वैसे ही अगला क्वेश्चन इजी है, परसेंटेज से रिलेटेड क्वेश्चन था। 450 सेबों में से 30% सेब जो है वो सड़े हुए निकले, तो कितने जो है वो अच्छे स्टेट में। आपको पता है कि 30% जो है वो अगर सड़े हुए हैं इसका मतलब 70% जो होंगे वो बिल्कुल अच्छे होंगे। तो 450 का आपको क्या निकालना था, 70% निकालना था। 2 0 से 2 0 कैंसिल आउट हो जाएंगी और 45 को जब 7 से गुणा करेंगे तो 315 इसका राइट आंसर आ जाएगा। उसके बाद एसआई से क्वेश्चन पूछा गया था, अबीना जो है एक निश्चित राशि को 8% वार्षिक दर पे रखती है, 6 साल के बाद उसको 8,376 रुपये मिलते हैं। तो एसआई का फॉर्मूला लगना था। एसआई का सिंपल सा फॉर्मूला होता है आपके पास, SI is equal to principal rate time divide by 100। तो जो चीज़ आपको गिवन है वो आप वैल्यू भर दो, 8376 गिवन है is equal to principal था आपके पास यहाँ पे, सॉरी प्रिंसिपल निकालना है, रेट 8% है, टाइम 6 साल है और नीचे आप कर देंगे 100 से डिवाइड। तो जब आप इस प्रिंसिपल को कैलकुलेट करेंगे, यहाँ पे P की वैल्यू को जब आप टोटल कैलकुलेट करेंगे तो आपके पास निकल के आएगा 17450। तो ऑप्शन सी जो है वो इसका यहाँ पे राइट आंसर रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 69। यहाँ पे एलसीएम और एचसीएफ का क्वेश्चन आपसे पूछा गया था। एलसीएम आपको निकालना है, एचसीएफ और दो नंबर्स का मल्टीपल आपको दिया गया है, तो इसको करने का एक फॉर्मूला होता है आपके पास, first number into second number is equal to HCF into LCM। ये क्वेश्चन का फॉर्मूला है। तो पहली और दूसरी संख्या तो है नहीं, बट इन दोनों का मल्टीपल दिया है वो है आपके पास 1800। उसके बाद HCF into LCM होता है, तो HCF दिया था 15 और LCM आपको यहाँ पे कैलकुलेट करना है। तो 15 जो है वो ऊपर से कहाँ आ जाएगा, नीचे आ जाएगा, और 15 से जब आप इस 1800 को काटेंगे तो आपके पास जो कट के आंसर आएगा वो आएगा 120। तो ऑप्शन डी जो है वो इसका राइट आंसर होगा। उसके बाद 2 का 75% आपको कैलकुलेट करना था, ये इजी क्वेश्चन था। 2 का का मतलब गुणा है, 75% का मतलब 75/100। 2 से आप 100 को काट दो आ जाएगा 50, फिर आप 5 के पहाड़े से काटेंगे 50 10 बार कटेगा और 75 15 बार, तो आपके पास बचेगा 15/10। तो 15/10 का मतलब होता है 1.5। तो ऑप्शन सी इस क्वेश्चन का जो है वो बिल्कुल सही आंसर रहेगा। उसके बाद क्वेश्चन था, एक समचतुर्भुज में विकर्ण दिए थे 19 सेंटीमीटर और 13 सेंटीमीटर, इसका क्षेत्रफल आपको बताना था। तो इसको निकालने की कोई ज़रूरत नहीं थी वैसे आपको, क्योंकि यहाँ पे जो विकर्ण दिया था इसका डायरेक्ट आपको फॉर्मूला पता होना चाहिए। एरिया, इसके एरिया का फॉर्मूला होता है 1/2 और मल्टीप्लाई होता है दोनों विकर्णों का गुणा, गुणनफल ऑफ मल्टीपल ऑफ डायोगनल।
मल्टीपल ऑफ डायोगनल, ये इसका फॉर्मूला होता है। तो 1/2 और डायोगनल कितने थे 19 और 13, तो 19 गुणा 13। तो आपका जो इसका सही आंसर रहेगा वो ऑप्शन बी आपका बिल्कुल एक्यूरेट आंसर यहाँ पे बनता है। उसके बाद बोला गया था अगर एक गोलाकार वृत्त उसके बगीचे का क्षेत्रफल जो है वो दिया गया था, उसका परिमाप आपको बताना था। लास्ट क्वेश्चन था ये मैथ का। तो सबसे पहले आप ये देख सकते हैं कि परिमाप का फॉर्मूला जो होता है वो होता है आपके पास 2 पाई are. तो पहले आपको रेडियस निकालना पड़ेगा। तो एरिया जो है वो आपके पास कितना दिया था, एरिया आपके पास दिया था 15400, बट क्वेश्चन के अकॉर्डिंग या फॉर्मूले के अकॉर्डिंग एरिया होता है पाई आर स्क्वायर. तो आर स्क्वायर आप यहाँ से कैलकुलेट कर लो, पाई की वैल्यू होती है 22/7, तो दूसरी तरफ जाएगा तो 22 यहाँ पे 7 आ जाएगा ऊपर। जब इसको कैलकुलेट करेंगे तो ये आपके पास बनेगा 4900। तो आर स्क्वायर की वैल्यू आपके पास 4900 है। स्क्वायर हटाते हैं तो दूसरी तरफ अंडर रूट लगेगा या दोनों तरफ आप रूट लगा सकते हैं। तो 4900 का स्क्वायर कितना आ जाएगा, सॉरी इसका रूट कितना आ जाएगा 70। तो आर की वैल्यू आपको मिल गई 70। अब आपको निकालना था परिमाप, तो परिमाप का फॉर्मूला क्या होता है आपके पास 2 pi r, 2 as it is, pi की वैल्यू 22/7 और आर कितना निकाला आपने 70। 7 को 70 से काटेंगे 10 आएगा, 2 को 22 के साथ किया 44, 44 को 10 के साथ किया तो वो 440 मीटर। ऑप्शन ए जो है वो इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही आंसर होगा। नेक्स्ट जो है वो हिंदी का पोर्शन भी हम सॉल्व करेंगे, जल्दी ही उसकी वीडियो जो है आप सभी के लिए आ जाएगी। वीडियो को लाइक करें और शेयर करें। जय हिंद, जय हिमाचल।